नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो दोस्तों बात करेंगे tata power के बारे में। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको पता है मार्केट में भी काफ़ी बड़ा करेक्शन था और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे tata power के स्टॉक्स में भी काफ़ी बड़ा करेक्शन आपको देखने को मिला, चार परसेंट अप्रॉक्स। अगर आप रिजल्ट के बाद इस तरीके से गिरावट आती है तो थोड़ा बहुत तो डाउट आता है, लेकिन सारे डाउट आपके इस वीडियो के बाद कंफर्म हो जाएंगे और बहुत ही अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएंगे। तो एक एक करके सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा और वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके पास tata power के कितने स्टॉक हैं, किस पर्टिकुलर प्राइस पे हैं और क्या आपका व्यू है लॉन्ग टर्म की शॉर्ट टर्म। सबसे पहले देखिएगा स्टॉक में ट्रेडिंग वॉल्यूम हाई है। अगर आप देखेंगे टाटा के किसी भी स्टॉक को ट्रैक करिए, आप किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक को ट्रैक करिए, चाहे वो देखिएगा निगेटिव रिटर्न दे रहे हो चाहे वो पॉजिटिव रिटर्न दे रहे हो, बट स्टिल वहां पे वॉल्यूम आपको अच्छा देखने को मिलेगा। क्योंकि कहीं ना कहीं टाटा के पांच छह स्टॉक एक ही पर्टिकुलर देखिएगा कोरिलेशन से जुड़े हुए हैं, like Tata chemical, Tata power, अगर आप बात करेंगे टाटा मोटर, इसी तरीके से देखिएगा टाटा कम्युनिकेशन, तो ये कहीं ना कहीं एक ही एक पर्टिकुलर कोरिलेशन से जुड़े हुए हैं और सब एक साथ ग्रो हो रहे हैं। पूरी टाटा कंपनीज में क्या हो रहा है, एक टर्न अराउंड देखने को मिल रहा है, रिटर्न मल्टी बैगर बना के दिए हैं। आप छोटे से छोटे स्टॉक की बात करोगे तब भी आपको मल्टी बैगर रिटर्न बना के दिए हैं। तो होता क्या है कि जब भी एक चीज को समझना है आपको, जब भी मार्केट में फॉल आता है या फिर मार्केट में पैनिक क्रिएट होता है तो एक कॉमन फिनोमेना है कि वो स्टॉक पहले प्रॉफिट बुकिंग शो करते हैं जो बहुत ज़्यादा रनअप हो चुके हैं। ये कॉमन फिनोमेना है, it doesn't mean कि वो स्टॉक खराब हो गया। फर्स्ट थिंग आप समझ लो कि अगर नॉर्मल मार्केट में करेक्शन आएगा अपकमिंग वीक्स में, अगर आएगा तो नो डाउट tata power के स्टॉक्स में आपको करेक्शन देखने को मिलेगा। लेकिन वो पर करेक्शन क्या कोई पैनिक का इंडिकेशन है, वो करेक्शन क्या पर्टिकुलर कोई ऐसा इंडिकेशन है कि स्टॉक ने कुछ गड़बड़ किया है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसको मैं क्लैरिफाई कर देता हूं कि थर्टी परसेंट की डिलीवरेबल क्वांटिटी आपको देखने को मिली है, जो कि एक स्टॉक के लिए बहुत ही अच्छी होती है। नौ फरवरी को रिजल्ट आए थे, मैंने आपको बताया था कि इतने ज़्यादा देखिएगा प्राइसेस बढ़ने के बाद भी, एनर्जी कोल के प्राइसेस इतना ज़्यादा बढ़ने के बाद भी इन्होंने इफेक्टिव देखिएगा रेवेन्यू जनरेट करें। अगर आप देखेंगे आपका मेन फोकस होना चाहिए टोटल इनकम पे। आप कहोगे कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्यों नहीं हो रहे हैं सर, मैं आपको बिल्कुल एग्जैक्टली बताता हूँ कि केवल कॉस्ट पे वर्क चल नहीं रहा, देखिएगा कॉस्ट कम नहीं कर पा रहे हैं, वरना टोटल इनकम तो काफ़ी अच्छी इंक्रीज हो रही है। आप खुद ही देखो टोटल इनकम में तो काफ़ी अच्छा इंक्रीमेंट है। इसी तरीके का इंक्रीमेंट आपको देखिएगा एक सस्टेनेबल बेसिस पे देखने को मिलेगा। लेकिन the thing is कि क्या होता है ना कि आपका जो वो पर्टिकुलर जो कॉस्ट है अगर वो कम हो जाता है तब ये मार्जिन बहुत ही इंपैक्टफुल हो जाते हैं, तब इनमें बहुत ही बड़ा जंप देखने को मिलता है। तो वो एक्सपेंसेस भी कंटिन्यू रेज हो रहे हैं क्योंकि आपको पता है जो इनपुट्स हैं यानी कि जो एनर्जी के इनपुट्स हैं वो महंगे हो रहे हैं। अगर आप हाल फिलहाल में यू एस में देखोगे, इंडिया में देखोगे, चाइना में देखोगे, तो एनर्जी के जितने भी इनपुट्स हैं वो महंगे हुए हैं और वो काफ़ी तेज़ी से महंगे हो रहे हैं क्योंकि डिमांड पहले से ज़्यादा बढ़ गई है। आप समझ रहे हो? इस कारण से आपको देखिएगा वो इंपॉर्टेंट क्रिटिकल देखिएगा एक होता नहीं है, बाउंस बैक देखने को नहीं मिल रहा है, वरना अदरवाइज काफ़ी अच्छी तरीके से रेवेन्यू बना रहे हैं। अब लोग क्या मानते हैं, अभी देखिएगा एक्सपर्ट क्या मानते हैं कि क्वार्टर थ्री के बाद देखिएगा बहुत ही अच्छी स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस है, स्टॉक के रिजल्ट बहुत ही क्वालिटी है, उसमें कोई भी डाउट नहीं, उसमें कोई भी पैनिक आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन लोगों को ये क्या लग रहा है एक्सपर्ट को कि अभी जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है, कि यानी कि पिछले एक साल में स्टॉक ने काफ़ी बड़े रिटर्न बना के दिए हैं, आपका पैसा डबल हुआ है। उसके बाद भी आपने देखा है टू सिक्सटी फाइव का लेवल देखा है अप्रॉक्स, अगर आप देखोगे तो तीस पैंतीस परसेंट तो आपने ऐसे हाल फिलहाल में दो महीने में देखा है। तो इसलिए कुछ एक्सपर्ट को यहाँ पे लगता है कि स्टॉक के वैल्यूएशन क्या हो गए हैं, हाई हो गए हैं after declaring the quarter performance. तो आप देखेंगे सेवेंटी थ्री परसेंट का आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस का जंप देखने को मिला था पैट में, फोर्टी टू परसेंट का देखिएगा आपको जंप देखने को मिला था आपको टोटल इनकम रेवेन्यू में, और इसके अलावा इबिटा में देखेंगे तो ट्वेंटी एट परसेंट। तो आप बिल्कुल क्लियर तरीके से अगर देखो तो यहाँ पे डबल डिजिट ग्रोथ है। क्या है? डबल डिजिट ग्रोथ है विदाउट एनी डाउट। और अगर आप देखेंगे तो profit of the revenue gains were due to expanding Odisha discom operation. Odisha से देखिएगा फायदा हुआ है, टी पी एस एल यानी सोलर सिस्टम से फायदा हुआ है, और देखिएगा कहीं कहीं तो जो इनके मार्जिन है वो फोर एक्स हो गए हैं, और एक्सपेंसेस की जो कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है। जो ये सबसे बड़ी बात है, ये चीज़ आपको फोकस करनी है। ये चीज़ अगर कम कर ले जाते हैं, ये पचपन परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो ग्रोथ देखने को मिल रही है वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो एक्सपेंसेस को आगे चल के जब ये कटिंग करना शुरू करेंगे तो ये बहुत ही बहुत ही क्वालिटी तरीके से और तरीके से ग्रोथ करेंगे। और यहाँ पे जो एक्सपर्ट का मानना है there could be some value unlocking in T P S S L is either spun off और listed as a separate entity. ये माना जा रहा था कि देखिएगा tata power की कुछ पर्टिकुलर एंटिटी को सेपरेट कर दिया जाएगा, और यहाँ पे जो वैल्यूएशन है जो ग्रीन बिजनेस के वो काफ़ी ज़्यादा हायर हैं। तो target price vary between the statement gains of three to five percent over current price in the next twelve month. यानी कि ये माना जा रहा है कि अब यहाँ से देखिएगा आपको ज़्यादा बड़ा इंक्रीमेंट नहीं देख रहा है, मतलब आ, कोई भी एक्सपर्ट ज़्यादा बड़ा इंक्रीमेंट नहीं देख रहा है इस साल के अंत तक। अगर आप देखोगे तो ये सोचा जा रहा है कि बेसिकली ये स्टॉक पाँच से छः परसेंट की रिटर्न बना के देगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब आपको देखिएगा, मैंने आपको बता दिया कि एक बेसिकली ये माना जा रहा है कि ये स्टॉक के वैल्यूएशन हाई हो गए हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आपको समझना है स्टॉक क्यों गिरेगा। स्टॉक देखिएगा, tata power का स्टॉक इसलिए गिर सकता है, मार्केट फर्स्ट थिंग देखिएगा, मार्केट अगर देखिएगा डाउन जाता है तो सबसे अट्रैक्टिव वैल्यूएशन की जो स्टॉक होते हैं, जो सबसे ज़्यादा रनअप हुए होते हैं, उनमें देखिएगा एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी। सेकेंड थिंग क्या होगी, आपको पता है कि अभी जो रिजल्ट आया है वो एज सच उस तरीके के नहीं आए जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी होते हैं, तो उसके कारण भी थोड़ा सा देखिएगा ट्रेडर प्रॉफिट बुकिंग कर सकता है। थर्ड वन क्या होता है, आपको पता है कि पावर सेक्टर के अदर स्टॉक अभी अंडर वैल्यूड है। आप समझना कि पावर सेक्टर के जैसे अभी अडानी पावर मैंने आपको बताया था सौ रुपए पे स्टॉक था, आज एक सौ तीस पे पहुंच चुका है। तो आपको एग्जैक्टली बताया गया था ना वन ट्वेंटी फाइव का लेवल, तो वो बहुत ही अट्रैक्टिव लग रहा था, लोगों ने वहां पे बाय करा, चुकी वहां पे रिजल्ट काफी अच्छे आए थे, लॉस मेकिंग कंपनी थी। तो ये चीजें हो सकती हैं। शॉर्ट टर्म में आपको स्टॉक का प्राइस देखिएगा दो सौ बीस, दो सौ पंद्रह, दो सौ तक भी जाता हुआ देखने को मिलेगा, लेकिन इस पर्टिकुलर लेवल पे आपको बाय करना है, ना कि सेल करना है। आपको एवरेज करना है, ना कि सेल करना है। क्यों? क्योंकि जैसे ही मार्केट में टर्न अराउंड आएगा, जैसे ही टर्न अराउंड आएगा, ये स्टॉक रन होना शुरू होंगे और तब आपको सभी लोग कहेंगे कि ये स्टॉक देखिएगा बड़े लेवल दिखा सकता है। अभी इन पर्टिकुलर लेवल पे स्टॉक के क्या बनना है, अच्छी तरीके से ये रेजिस्टेंस की तरह वर्क कर रहे हैं और जैसे ही देखिएगा मार्केट एक टर्न अराउंड लेता है तो पावर सेक्टर की सबसे क्वालिटी कंपनी सबसे तेजी से भागेगी, क्योंकि अभी दो हज़ार बाईस में बजट हो गया है, दो हज़ार बाईस में सबसे बेस्ट ऑर्डर और सबसे बड़े अनाउंसमेंट tata power करेगा। तो इसलिए पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास देखिएगा ट्रेडिंग पर्पस के लिए ट्रेडिंग करते रहिए इन पर्टिकुलर लेवल्स पे, और अगर आपके पास लॉन्गर टर्म के लिए है तो कभी गिर भी जाए तो टेंशन मत लें, एस I P कर दें, एवरेज कर लें। I hope आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.